So hey guys, hello, Ashish here. So guys, अभी आपके पास तीन दिन बचे हैं, ठीक है। अगर आ, आपने जो मेरा एक मंथ का स्ट्रैटेजी प्लान था mhtcet के लिए वो अगर ढंग से देखा है तो मैंने उसमें 27 दिन का प्लान डिस्कस किया है। लास्ट के तीन दिन के बारे में मैंने डिस्कस नहीं किया है, वो मैंने बोला था कि अगले वीडियोज में मतलब हम आगे उसके ऊपर बात करेंगे। सो आज वो दिन आ गया है कि मैं यहाँ आपको तीन दिन का जो स्ट्रैटेजी होगा वो शेयर करूँ। यहाँ पे तीन दिन में आपको यहाँ पे तीन टिप्स ही फॉलो करनी है जिसके ऊपर मैं आज बात करने जा रहा हूँ। खाली तीन टिप्स होंगी। अभी यार जल्दी जल्दी बता देता हूँ, ठीक है, अभी ज्यादा टाइम नहीं लूंगा, जल्दी जल्दी बता देता हूँ। तो आपको इन तीन दिनों में जो तीन टिप्स है ना उनके ऊपर थोड़ा ज्यादा यहाँ पे फोकस करना है। So that is the first यहाँ पे tip, that is previous year topics. अभी आपने बहुत सारे टीचर्स देखे होंगे, बहुत सारे मेंटर्स देखे होंगे, तो उन्होंने वो बोलते हैं कि यार प्रीवियस ईयर क्वेश्चन लगाओ, प्रीवियस ईयर के पेपर लगाओ, ठीक है। तो ऐसा मत करो यार। अभी आप, आपको क्या करना है, सपोज आपने आपको जो भी पेपर एक सपोज उठाओ, 2019 का पेपर उठाओ यहाँ पे, ठीक है, 2019 का पेपर उठाया, उसमें आपको आ, कौन सा भी यहाँ पे सब्जेक्ट उठाओ, ठीक है, physics chemistry mathematics whatever, ठीक है, ऐसे उठाओ, क्वेश्चन देखो, क्वेश्चन देखो, सपोज क्वेश्चन में क्लिक हुआ, आपको ये रोल्स थ्योरम से क्वेश्चन आया, डायरेक्टली बुक खोलो, स्टेट बोर्ड का यहाँ पे बुक खोलो, रोल्स थ्योरम पे जाओ और रोल्स थ्योरम पढ़ो, ठीक है। क्वेश्चन बिल्कुल नहीं लगाना है। सपोज आप क्वेश्चन यहाँ पे ट्राई करने गए, आपसे नहीं बना, तो आप यहाँ पे बहुत डीमोटिवेट यहाँ पे फील करोगे, ठीक है। आ, आ, पहले ही यार ये एंड टाइम है, यहाँ पे क्वेश्चन आपसे नहीं बनते तो आपको ऐसा लगता है कि यार एंड एग्जाम में भी आपसे नहीं बनेगा और यहाँ पे आप डीमोटिवेट बहुत फील करते हो। तो आपको क्वेश्चन अभी बिल्कुल इन तीन दिनों में सॉल्व ही नहीं करना है यार। अभी पेन और पेपर थोड़ा दूर छोड़ो और पढ़ने पे ज्यादा फोकस करो, रिवीजन पे ज्यादा फोकस करो। तो आपको यही करना है यार, जो भी क्वेश्चन देखा देखो कि यार कौन से चैप्टर से आया है और कौन सा टॉपिक है, कौन सा कॉन्सेप्ट है, और वो कॉन्सेप्ट बुक खोलकर पढ़ो, ठीक है। सपोज केमिस्ट्री में आ गए, वहां पे आपको दिखा कि यार ऑक्सीडेशन स्टेट, ऑक्सीडेशन स्टेट निकालने के लिए बोला है, डायरेक्टली केमिकल बॉन्डिंग में पहुंचो और कैसे निकलता है ऑक्सीडेशन स्टेट उसके बारे में पढ़ो, ठीक है। इस, इसी वे में जाना है आपको, ठीक है। सपोज आपने आइंस्टाइन इक्वेशन पे क्वेश्चन पूछा गया है, मॉडर्न फिजिक्स का जो इलेक्ट्रॉन्स एंड फोटॉन्स में आता है, ये न्यूक्लियर पार्ट का भी कुछ आता है इसमें, ठीक है। सो आपको ये देखना है कि यार हाँ ये न्यूक्लियर फिजिक्स से ये क्वेश्चन आया है, इलेक्ट्रॉन्स एंड फोटॉन इस चैप्टर से आया है क्वेश्चन, डायरेक्टली उस कॉन्सेप्ट पे पहुंच जाओ और आइंस्टाइन का इक्वेशन ढंग से पढ़ो, ठीक है। आपको इस वे में जाना है। जो भी 2019 का पेपर उठाना, 2018 का पेपर उठाओ, जो भी उठाओ, क्वेश्चन बाय क्वेश्चन देखो किस कॉन्सेप्ट से आया है, किस, किस टॉपिक से आया है, क्वेश्चन वही ड्रॉप करना है डायरेक्टली, ठीक है। क्वेश्चन वही ड्रॉप करो और सीधा जाओ, बुक खोलो और यहाँ पे कॉन्सेप्ट पढ़ो उस क्वेश्चन का, ठीक है। क्वेश्चन मत करो यार, क्वेश्चन मत करो, ठीक है। सेकंड पॉइंट है यहाँ पे, सेकंड टिप है यहाँ पे, that is summary. अभी कैसा होता है ना कि आप मुझे बोलोगे कि यार शॉर्ट नोट्स आपसे नहीं बने, अगर हैंडमेड नोट्स आपने बनाए होंगे तो वो तो प्रिपेयर करो ही, फर्स्ट प्रायोरिटी वही है कि आप सेल्फ मेड नोट्स देखें। सेकंड है जो भी स्टेट बोर्ड का बुक है, महाराष्ट्र स्टेट बोर्ड का, उसमें चैप्टर के बाद जो भी यार एक डेढ़ पन्ने की या दो पन्ने की जो भी समरी गिवन है ना उस पर्टिकुलर चैप्टर की, वो ढंग से पढ़ो, क्योंकि ऐसा ना उसमें यार बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक्स, बहुत इंपॉर्टेंट फॉर्मूलाज, बहुत इंपॉर्टेंट इक्वेशन वहाँ पे दिए जाते हैं, ठीक है। मतलब एक डेढ़ पेन, एक डेढ़ पेज में यहाँ पे पूरा चैप्टर यहाँ पे समेटा जाता है, तो आपको वही अच्छे से ढंग से पढ़ना है, ठीक है। Summary, that is the second tip कि हर एक चैप्टर की, नहीं तो हर एक चैप्टर की यार पढ़ने अगर नहीं मन कर रहा तो एक काम करो, जो भी इंपॉर्टेंट टॉपिक्स है जिनका वेटेज बहुत ज्यादा है उन चैप्टर्स का, उनकी समरी जरूर पढ़ लेना, ठीक है। थर्ड है मेरा यहाँ पे tip, that is the tackle chapter, ठीक है। एक चैप्टर को कैसे टैकल करना है इसके बारे में पहले बात कर ली, पर ये कुछ अलग है, ये कुछ अभी अलग है। आपको क्या करना है, सपोज आपने एक्स वाई जेड चैप्टर यहाँ पे उठा लिया, ठीक है, कोई भी चैप्टर उठा लिया, सपोज आपने ऐसा मान लो डिफरेंशियल इक्वेशन यहाँ पे उठाया है तो डिफरेंशिएशन उठाया, ठीक है, इसे उठाया। आपको क्या करना है, सीधा पेन पेपर लेना है, नोट पैड और जो भी जो भी ले लो, ठीक है, नोट पैड नहीं तो डायरी उठाओ, नहीं तो आपका रफ रफ पेपर उठाओ, जो भी उठाना रोलिंग पेपर, ठीक है, पेन ले लो और सीधा क्या करो ना, ऐसा फर्स्ट पेज पे जाना है, इसमें देखना है कोई इंपॉर्टेंट है क्या टॉपिक, छोड़ दो। सेकंड पे जाओ, यहाँ पे देख लो यार कौन सा इंपॉर्टेंट फॉर्मूला है क्या, कौन सा इंपॉर्टेंट पॉइंट है क्या, डायरेक्टली लिख लो पेन पे, पेपर पे, ठीक है। इस तरह आपको जल्दी जल्दी रैपिड यहाँ पर रिवीजन करनी है। टॉपिक पे गए, देखा रोल्स थ्योरम, सपोज गए रोल्स थ्योरम पे देखा ये कंडीशन तीन फॉलो करनी चाहिए तब रोल्स थ्योरम ये अप्लाई होता है, लिख लो सीधा कौन सा रोल्स थ्योरम है, कौन सा फॉर्मूला यहाँ पे फॉलो कर रहा है। कंटिन्यूटी पे जा, जाओगे, एल हॉस्पिटल रूल है, एल हॉस्पिटल रूल का फॉर्मूला क्या है, बहुत अच्छे से लिख लेना है। जो भी यार आप पढ़ोगे ना, एक चैप्टर उठाए, सपोज जो भी चैप्टर उठाए एक्स वाई जेड, जाना है फर्स्ट पेज से स्टार्ट करना है, देखना है कौन सा इंपॉर्टेंट यहाँ पे टॉपिक है, टॉपिक बाय टॉपिक यहाँ पे पेन पेपर पे लिखते जाना है कि यार ये है, यहाँ पे ये कंडीशन फॉलो करनी चाहिए, ये इस पेज पे इंपॉर्टेंट फॉर्मूला है, ये इस पेज पे यहाँ पे इंपॉर्टेंट पॉइंट है, ठीक है। तो इस वे में आपको यार रैपिड रिवीजन करना है। इससे क्या होगा ना कि जल्दी जल्दी यार सारे चैप्टर यहाँ पे आपके बन जाते हैं, आपको ऐसा भी नहीं फील होगा कि यार दिन में मैं बस चार पांच ही यहाँ पे चैप्टर कर पा रहा हूँ। ऐसे क्या इस स्पीड से जाओगे ना तो यार रोज यहाँ पे दस पंद्रह यहाँ पे चैप्टर आप टच कर पाओगे, ठीक है। जो भी इंपॉर्टेंट है उतने भी अगर टच कर लिए दो तीन दिनों में तो बहुत अच्छा खासा स्कोर आ जाता है। तो इस वे में जाना है। फिर से मैं एक बार समरी दे देता हूँ मेरी तीन टिप्स की। तो फर्स्ट टिप था हमारा that is previous year topics. मैंने बोला था कि क्वेश्चन पेपर देखो प्रीवियस ईयर के और देखो कि यार कौन से टॉपिक पे यहाँ पे सवाल पूछे गए हैं, उस टॉपिक पे बुक खोल के जाओ और पढ़ो, टॉपिक पढ़ो, ठीक है, क्वेश्चन मत करो। सेकंड बोला था मैंने that is summary. तो समरी आपको हर एक चैप्टर के नीचे दी गई है, वहां पे महाराष्ट्र स्टेट बोर्ड के बुक में जाके ढंग से पढ़ लेना। फिर मैंने बोला था third is the tackle the chapter, ठीक है, आपको चैप्टर कैसे करना है, एक्स वाई जेड चैप्टर उठाया, फिर एक एक पेज यहाँ पे देख लो कौन सा इंपॉर्टेंट वहाँ पे पॉइंट है, कौन सा इंपॉर्टेंट यहाँ पे फॉर्मूला है, अच्छे ढंग से पेन और पेपर से लिखते जाना है, ठीक है। तो इस वे में आपको जाना है। अभी क्या करना है ना, आपको क्वेश्चन बिल्कुल सॉल्व नहीं करने हैं, क्वेश्चन सॉल्व करना बंद कर दो यार, ठीक है, बंद कर दो। अभी बारह तारीख से आपका बारह अक्टूबर से यहाँ पे सीईटी का एग्जाम है, तो बहुत डिमोटिवेट फील करोगे अगर क्वेश्चन नहीं बनेंगे आपसे, ठीक है। सो क्वेश्चन सॉल्व करना अभी तो बंद कर दो, जितना हो सके पढ़ने पे फोकस करो, जितना पढ़ सकते हो पढ़ लो यार। अभी वो टाइम गया जब आप वहां पे क्वेश्चन उठाओगे, सॉल्व करोगे, वो टाइम जा चुका है यार। अभी जो भी पढ़ाई आपसे होने वाली थी वो हो चुकी, अपनी अपनी आपकी जितनी भी पढ़ाई हो गई है ना वो हो चुकी है। अब अभी इससे आगे आपकी पढ़ाई नहीं होगी, आपको वही करना है बस जो आपको पहले से ही आता है, ठीक है। अब ध्यान से सुनो, वही करना है जो उनका वेटेज ज्यादा है, जिनका वेटेज ज्यादा है, नहीं तो यार जो बहुत इंपॉर्टेंट है बार बार पूछे जाते हैं उन्हीं पे आपको फोकस करना है और आपके स्ट्रेंथ पे काम करना है जो भी आपको ढंग से आता है। सो, आज की वीडियो में बस इतना ही। ये तीन टिप्स अच्छे से फॉलो करना इन तीन दिनों में, ठीक है। सो गाइज पढ़ते रहना, बस पढ़ते रहना, पढ़ते रहना, क्वेश्चन सॉल्व यहाँ पे मत करने जाना, खाली पढ़ते रहना। सो स्टे ट्यून और ऑल द बेस्ट.